राहुल गांधी ने इस लड़की के साथ फोटो खिंचा कर बहुत हिम्मत का काम किया है राहुल गांधी का बच्पन सोचा कर मुझे कई बार बुरा लगता है परिवार में कितने लोगों को बे मौत मरता देखावा उन्होंने पहले चाजा संजय गांधी की दुर घटना, फिर दादी इंदरा गांधी की हत्या, और फिर पापा राजीव गांधी का मधा राजीव गांधी की हत्या बहुत बेदग थी, इतने साल हुए, आज भी उसके बारे में सुनकर और सोचकर कपकपी सी होती है बुरा लगता है कि किसी के चीठ थड़े उर गए हो शरीर नहीं, मास का लो थड़ा बचा हो हमें इतना बुरा लगता है हम जिनका राजीव गांधी से न कोई लेना न देना प्रधानमंत्री थे, मगर हमारी तो यादू में भी नहीं है राहुल को कितना बुरा लगता होगा फिर चुनाव प्रचार के दोरान राहुल गांधी और प्रियांका गांधी भरुच में राहुल ने जो किया वो करपाना बहुत ज्यादा मुश्किल है एक नवंबर को राहुल गुजरात में थे वहां भरूच है एक जगह, वहां राहुल का रोडशो था, तारवा चल रहा था साथ, राहुल एक गाड़ी में थे, तभी एक लड़की आगे आई, भीर कुछीरते हुए, दस्मी में पढ़ने वाली इस लड़की का नाम मंत्शा है, उसको राहुल के साथ सेलफी लेनी थी, राहुल ने उसका मन रखा, उसको अपनी गाड़ी पर चड़ने में हाथ पढ़ा कर मदद की, अगर ये सब पुर्व निर्धारित न हो, तो एक नेता के लिए अच्छी बात है, लड़की ने नीचे खड़े एक इनसान से फूलों का गुलदस्ता मांगा, फिर हाथ में वो फूल लेकर राहुल के साथ सेल्फी ली, एक या दो बार फोन क्लिक किया, शायद पहली तस्वीर अच्छी नहीं आई होगी, राहुल साथ दे रहे थे उसका, उसके साथ खड़े थे, मुस्कुरा रहे थे, राहुल के साथ उनके जो बॉड़ी गर्ब्स थे, वो बिचारे परिशान थे, बार बार लड़की के हाथ से गुलदस्ता लेने की कोशिश कर रहे थे, मगर राहुल के चहरे पर सब कुछ सामान्य था, एक मुस्कुराहट थी, जो बनावटी नहीं लग रही थी, फिर लड़की गाड़ी से उतर गई, जब सीड़ी पर पाओ रखकर नीच देखते रहे, उसके सही सलामत नीचे उतरने पर ही तसलिय उनको, फिर उन्होंने नीचे जुक कर उससे हाथ मिलाया, बाकी कई लोगों से भी हाथ मिलाया